सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय महाकाल, शिवाय नमः ओम। तो आज हम आपको बताने वाले हैं एक बहुत ही सुंदर और एक बहुत ही नया उपाय। पूज्य गुरु जी की कथा से हम इस उपाय को आपको समझाने का पूरा पूरा प्रयास करेंगे। सबसे सरल उपाय है, जब आप प्रतिदिन शिव मंदिर जाते हो तो शिव मंदिर जाकर, केवल आप शिव मंदिर जाकर ही आपके वंश में वृद्धि कर सकते हो। पूज्य गुरु जी की कथा से सुनकर इस उपाय को समझाएंगे और उसके साथ ही इसके अलावा आपको और कुछ करने की आवश्यकता भी नहीं है। केवल शरद पूर्णिमा यानी कि 18 अक्टूबर से लेकर कार्तिक पूर्णिमा जो कि नवंबर में 15 नवंबर को आएगी, 16 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच आपको इसका 16 नवंबर से पंद्रह, पंद्रह, सोलह अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच आपको ये 30 दिन का लगातार उपाय करना है। उपाय में आपको क्या करना होगा, कैसे करना होगा, उससे पहले वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर दो। तो देखो, अब इसमें आपको किन किन आव-, किन किन वस्तुओं की आवश्यकता पड़ने वाली है। तो सबसे पहले नंबर पर है एक कलश जल। एक कलश जल जो आपको भगवान शंकर के मंदिर में लेके जाना है। एक बेलपत्र, और ये प्रतिदिन आपको आवश्यकता पड़ेगी। एक सफेद पुष्प, और इसके साथ ही आपको जरूरत पड़ने वाली है दो पीपल के पत्तों की प्रतिदिन, और इसके साथ में थोड़ा सा खीर का प्रसाद। थोड़ा सा खीर का प्रसाद आपको आवश्यकता पड़ेगी। प्रतिदिन आपको थोड़ी सी खीर बनानी है। यदि किसी दिन आपको बेलपत्र ना मिले, सफ़ेद पुष्प ना मिले तो कोई बात नहीं, कलश, पीपल का पत्ता और खीर, ये तीन वस्तुएं तो आपको प्रतिदिन लेकर ही जानी है शिव मंदिर में। कैसे करना है आपको अब ये उपाय। तो देखो, आपको ये सभी वस्तुएं एक थाली में रख लेनी है, जिसमें एक कलश का जल, जिसमें एक कलश जल, दो पीपल के पत्ते, थोड़ा सा खीर का प्रसाद, इसके साथ ही एक बेलपत्र, एक सफ़ेद पुष्प। ये सभी वस्तुएं आपको शिव मंदिर में लेके जानी है और साथ में लेके जाना है आपको एक दीपक, जिसमें गाय का घी डला हुआ हो और गाय का घी डले, गाय के घी के साथ में उसमें लगी हुई हो गोल बाती। गोल बाती आपको इसमें लेकर जानी है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले भगवान शंकर के मंदिर में जाना है और भगवान शंकर के मंदिर में जाकर आप देख सकते हैं ये पीपल का पत्ता। भगवान शंकर के मंदिर में जाकर सबसे पहले आपको क्या करना है, शिव जी के सम्मुख में यानी कि उत्तर दिशा में मुख करते हुए दक्षिण दिशा में पहुंच जाना है। दक्षिण दिशा हमने आपको कई बार बताई है। भगवान शंकर के मंदिर में शिवलिंग के पीछे ये जो जलाधारी होती है, जलाधारी जो शिवलिंग होता है उसके पीछे वाली जो दिशा होती है जलाधारी के बिल्कुल विपरीत दिशा, उसे ही दक्षिण दिशा कहते हैं। तो आपको यहीं पर खड़े होना है और शिव जी पर जो एक कलश जल है आपके पास में वो बिल्कुल धीरे धीरे समर्पित करना है, तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए। तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लीजिए इसके बाद में जो आपके पास में बेलपत्र है, वो बेलपत्र भगवान शंकर के शिवलिंग पर समर्पित कर दीजिए, जिसकी दिशा आपके विपरीत में हो, यानी कि जिसकी जो डंडी हो वो आपके विपरीत में हो, बेलपत्र समर्पित करो तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से। इसके बाद में आपको जो एक सफेद पुष्प है वो समर्पित करना है तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से। और इसके बाद में आपको क्या करना है, जो आपके पास पीपल के पत्ते हैं वो पीपल के पत्ते आपको यहाँ पर शिव जी के सम्मुख में रखने हैं, दोनों पीपल के पत्ते। अब इन दोनों पीपल के पत्तों को रखकर आपको इन दोनों पर खीर का प्रसाद, यानी कि जो खीर आपने बनाई है वो रखनी है। खीर दोनों पीपल के पत्तों पर रखो और शिव जी से प्रार्थना करो, हे शिव शंकर शंभु, हे भोलेनाथ, मेरी ये मनोकामना यानी कि पुत्र प्राप्ति की, संतान प्राप्ति की मनोकामना पूर्ण कीजिए। कई वर्षों से मैं लगी हुई हूँ, इन उपायों को कर रही हूँ, पर संतान प्राप्त नहीं हो रही, मेरी इस कामना को पूर्ण कीजिए। शरद पूर्णिमा के पहले दिन से कार्तिक पूर्णिमा का आखिरी दिन होगा जब आपका ये उपाय समाप्त होगा। प्रतिदिन यही कार्य करना है। तो पीपल के पत्तों पर, और जब आप ये पीपल के पत्तों पर खीर का प्रसाद रखो, उसके बाद में आपको तीन महादेव का नाम लेना है। कौन से महादेव? तीन विशेष महादेव, तुमरुकेश्वर महादेव, अवधूतेश्वर महादेव और साथ में पिपलेश्वर महादेव। ये तीनों महादेव का नाम लेकर ही आपको ये खीर के प्रसाद को रखना है और फिर तीनों महादेव का स्मरण करना है। पहले खीर का प्रसाद रख देना पीपल के पत्तों पर और फिर महादेव का नाम लेना। इसके बाद में जो आपके पास में एक दीपक है, तो आपने जल समर्पित कर दिया, सफेद पुष्प समर्पित कर दिया, बेलपत्र समर्पित कर दिया। इस बेलपत्र को आपको लेकर नहीं आना, केवल शिवलिंग पर समर्पित करना है। इसके बाद में जो दीपक है उस दीपक को प्रज्वलित कीजिए। जब दीप प्रज्वलित करो तो तुमरुकेश्वर, अवधूतेश्वर और पिपलेश्वर महादेव का स्मरण करो। और फिर जब दीप प्रज्वलित कर दो आप, तो आपको क्या करना है, उसके पहले एक और जानकारी, जब आप जल समर्पित करो तो थोड़ा सा जल किसी पात्र में लेकर, अपने हाथ में लेकर उसका आचमन उसको पियो जरूर। जब आप दीप प्रज्वलित कर दोगे तो ये दोनों पीपल के पत्तों को उठाकर आपकी जो थाली है, जिस थाली में आप सभी सामग्री लेकर गए हो, उसको उस थाली में ये दोनों पीपल के पत्ते रख लीजिए। इसके बाद में आपको घर की तरफ आ जाना है, घर में प्रवेश कर जाना है। घर में आ जाइए, एक पीपल के पत्ते की खीर अपने पति को खिलाइए, एक पीपल के पत्ते की खीर आप स्वयं खाइए। लगातार 30 दिन इस प्रकार से उपाय कीजिए। यदि बीच में आप रजस्वला होती हैं तब आप ये उपाय ना करें, पर जब आप रजस्वला ना हो तब आप इस उपाय को करें। जो माताएं बहनें रजस्वला होंगी वो 30 दिन की जगह 24 दिन या 23 दिन ये उपाय कर पाएंगी, क्योंकि उस समय पे वो मंदिर ना जा पाएंगी। पर यदि आप रजस्वला हैं तो भी आपको भगवान का स्मरण करना है। प्रतिदिन तुमरुकेश्वर, अवधूतेश्वर और पिपलेश्वर महादेव का नाम स्मरण जरूर करना है, यदि आप रजस्वला हैं तो भी।
इस प्रकार से लगातार तीन महीने तक इस उप क्षमा करें, इस प्रकार से लगातार तीस दिन तक इस उपाय को कीजिए। बाबा भोलेनाथ की कृपा आपके ऊपर अवश्य ही होगी। दूसरा उपाय है धन प्राप्ति का उपाय। ये धन प्राप्ति का उपाय है, एक बाय एक आपको कपड़ा लेना है। शरद पूर्णिमा के दिन ही आपको इस उपाय को करना है, यानी कि 16 अक्टूबर के दिन। एक बाय एक यानी कि एक फीट लंबाई का और एक फीट चौड़ाई का एक सफ़ेद वस्त्र आपको ले लेना है। सफ़ेद वस्त्र को लेने के बाद में क्या करना है आपको, इस सफ़ेद वस्त्र पर आपको रखना है, क्या रखना है इस सफ़ेद वस्त्र पर? अक्षत। एक मुट्ठी अक्षत रखिए। अक्षत रखने के बाद में इस सफ़ेद वस्त्र को शरद पूर्णिमा के दिन किसी भी ब्राह्मण को दान में दे दीजिए, या तो मंदिर जी, मंदिर के पंडित जी को या किसी भी ब्राह्मण को आप इसको दान में दे दीजिए, कुबेरेश्वर महादेव का नाम लेते हुए। कुबेरेश्वर महादेव का नाम लेते हुए इस कपड़े सहित अक्षत को दान में दे दीजिए। आपके घर में जितनी भी धन की कमी चल रही होगी वह पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।